उसका अगर एवरेश पकड़ा जाएगा तो पंद्रा रूपए लीटर पेट्रोल का भाव होगा, जनता का भला होगा, किसान उर्जा दापा बनेगा, देश का प्रदूशन कम होगा, इंपोर्ट कम होगा, सोला लाग करोन रुपए का इंपोर्ट है, उसके बजाए ये पैसा किसानों के घर में जाएगा, गाव संब्रुद्ध संपन्न बनेंगे, गाव के किसान के बेटियों को रोजगार मिलेगा, और इस देश का किसान केवल अन्न दाता नहीं, उर्जा दाता बनेगा, ये हमारे सरकार की सोच है, और इसलिए, अब मैं आगस्ट महिने में, टो एको कंपनी की गाड़ियों को लांच कर रहा हूँ, आपको पता होगा, केमरी करके गाड़ी थी, वो ये नवा है, अब सब गाड़िया, किसानों ने तैयर के वे इथेनॉल पर चलेगी, साथ परसें इथेनॉल, चालिस परसें बिजली, उसका अगर एवरेश पकड़ा जाएगा, तो पंद्रा रुपे लिटर पेट्रोल का भाव होगा, जनता का भला होगा, किसान उर्जा दापा बनेगा, देश का प्रदूशन कम होगा, इंपोर्ट कम होगा, सोला लाग करोन रुपे का इंपोर्ट है, उसके बजाए ये पैसा किसानों के घर में जाएगा, गाउ संब्रुद्ध संपन्न बनेंगे, गाउ के किसान के बेट्यों को रोजगार मिलेगा, और इस देश का किसान केवल अन्न दाता नहीं, उर्जा दाता बनेगा, अब मैंने आगे भी लि दामबर त्यार होगा, पानी पत में परली से इथेनौल त्यार हो रहा है, और अवियेशन फ्यूएल, हवाई जहाँ चलने के लिए जो इंदन लगता है, वो भी किसान बना रहा है, यही हमारे सरकार की कमाल है, स्पाई जेट का विमान, देज और उन्षे दिल्ली हमने किसानों ने तैयार के विए इंदन पर लाए, बैना और भाई और देश की तरक्की हो रही है, हम देश दुनिया के सबसे बड़ी आर्थ वेवस्ता बने है, हम देश में सबसे आर्थिक दुट्ष से विकास करने वाला देश पने है, मोदी जी के नेतरुत में, 5 ट्रिलियन डॉलर की एकोनामी, आत्म निर्बार भारत! झाल भारत!